नमस्कार दोस्तों, समाज के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है what parents are doing wrong to their adult kids. ये एक फिनोमिना है जो प्ले आउट कर रहा है मिडिल क्लास इंडिया में। मैं as a social observer, social scientist ये चीज़ को बहुत ऑब्जर्व कर रहा हूँ। फैमिली कॉन्फ्लिक्ट्स का रेजोल्यूशन कंसल्टेशन के माध्यम से मैं करता हूँ और ये एक पैटर्न मुझे दिख रहा है, आपको दिख रहा है, आप बताना। आप अगर यंगस्टर हैं, आप इसको भुगत रहे हैं तो बताना, और अपने दिल में हाथ रखना अगर आप सीनियर सिटीजन हैं कि कहीं आप ऐसा कर तो नहीं रहे अपने बच्चों पे। ये क्या फिनोमेना है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। ये है एक passive aggressive behaviour which is being done towards the youngsters. Youngsters यानी जो 22, 23, 24, 25 साल से 40 साल की उम्र के बीच में हैं और उनके पेरेंट्स 55 साल से 75 साल की उम्र के बीच वाले ये कर रहे हैं। इसे हम इंग्लिश में बड़ा ये बोल देते तो समझ नहीं आता, हिंदी में समझाने की कोशिश करूं तो ये इसको बोलते हैं मुंह बनाना, मुंह फुलाना, नाराज रहना, परपेचुअली नाराज रहना because of your own ill health या इश्यूज इन योर लाइफ या टाइम पास नहीं हो रहा, बच्चों पे लटकना बोलता हूं मैं इसे। एक जो आज के दिन 1950s में और 1960s में पैदा हुए थे उस जनरेशन को एड्रेस करना चाह रहा हूं, और बाकी वाले जो बाद में पैदा हुए हैं जो शायद इस फिनोमेना के रॉन्ग साइड पे हैं और भुगत रहे हैं, वो भी वीडियो देखेंगे और स्प्रेड करेंगे इसको, और ये फैमिली ग्रुप पे चर्चा का विषय बनना चाहिए। और शर्माना नहीं है डालते हुए, बोलो ये डला है, इस पे चर्चा करते हैं मुद्दे पे। वो ज़रूरी नहीं है हमें 8-9 बजे पॉलिटिकल डिबेट्स और धर्म, धर्म पे चर्चा और इस पे चर्चा करने की ज़रूरत नहीं। ये हमारी फैमिली में हो रहा है, मैं मुद्दे वो लेके आ रहा हूँ जो आपको रियल टच कर रहे हैं। मैं तो एक्चुअल पॉलिटिशियन बनना चाहिए, ठीक है, पर अभी, अभी सेट समय नहीं आया है। ये इतना देश अभी समझदार हो जाएगा 10 साल में कि इन सब चीज़ों पे खुल के बातें होंगी, पर अभी से स्टार्ट करते हैं हम मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए। पापा मम्मी की मैरिड लाइफ के इश्यूज बच्चों पे आ रहे हैं और उसको मैरिड लाइफ भी नहीं दिखाया जा रहा। उसको तू अपने पापा से बात कर, तू मम्मी से बात कर। माँ बाप आपस में डायरेक्ट बात करने से बच्चों के थ्रू कर, बात करते हैं। वो इस तरह बिहेव करते हैं जैसे उनको बच्चों का वोट लेना है। बच्चों की लाइफ में अपना रायता घुला पड़ा है, उनसे अपनी रिलेशनशिप नहीं समझ रही, पति है तो पत्नी की नौकरी नहीं संभल रही कि कैसे कराऊं, खुद ये आ नहीं रहे, भी हमसे तो नहीं आया जाएगा। अच्छा तुमसे बच्चे नहीं पलते तो हमें हम हमारे पास छोड़ जाओ, दादा दादी के पास छोड़ जाओ, नाना नानी के पास छोड़ दो। यार कौन ऐसे माँ बाप हैं आज के दिन, दिल तो आज के माँ बापों का भी उतना ही धड़कता है ना कि अपना 5 साल का बच्चा वो छोड़ के आ जाए दूसरे शहर में, तो फिर वो औरत महिला जो है वो नौकरी छोड़ेगी ना अगर उसको हेल्प की ज़रूरत है। और फिर दूसरा एक विक्टिमाइज फील करना पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा हो गया। और ये व्हाट्सएप ग्रुपों पे मैसेजेस का एक सबसे बड़ा एक कोई ना कोई एक ऐसा महारोंदुमल पेरेंट है जिसकी अपनी लाइफ में शायद कुछ नहीं ग्रेट हो रहा, या एक धूर्त सीनियर सिटीजन है जिसके बच्चे ऑस्ट्रेलिया अमेरिका सेटल्ड हैं, बढ़िया कर रहे हैं, दबा के पैसा कमा रहे हैं और ये खूब घूम घाम के आ जाता है और इसने रायता फैला रखा है। बाकी अपने रिश्तेदार दारी में कुछ कुछ ये मैसेजेस डाल के आप ये चेक करना जो मेरा वीडियो देख रहे हैं, आपकी रिश्तेदारी में एक धूर्त रिश्तेदार होगा ऐसा, अपना चेक कर लो, कोई भी हो सकता है वो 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 चाचा जी, ताऊ जी, मामा जी, फूफा जी, ये रिश्ते होते हैं, ठीक है। वो सब ये, या आपके पिताजी का या माता जी का कोई फ्रेंड या सहेली या उनका कोई दोस्त जो ये उनको बार बार फीडबैक देता रहता है, तुम्हें करने की क्या जरूरत है, ये तो ऐसे ही कर लेंगे, बच्चों ने ऐसे कर रखा है। वो एक और रेमंड वाले का सबसे बड़ा एग्जाम्पल, आज तक उसकी सच्चाई किसी ने नहीं बताई, वो सिंघानिया साहब की। अब वो पब्लिकली ना ये चीजें आती नहीं है, उसके बेटे ने उसके साथ धोखा कर दिया और वो बेटा धूर्त है ऐसा करके बताया, और उस बेटे को मैं डिफेंड भी नहीं कर रहा। डिस्क्लेमर, मैं शेयर होल्डर हूँ तो मैं कोई शेयर बढ़ाने घटाने की बात नहीं कर रहा रेमंड्स की, लेकिन मैं एक अलग तरह से बताना चाह रहा हूँ कि उनके एक और भी बेटा है, और भी बेटा है जिसका उनने फैसला 1999 में कुछ कर लिया था और उनके बच्चों ने केस कर रखा था दादा पे कि पैसे दो, तो दादा ने किसी चक्कर में अपने दूसरे बेटे को दे दिया। आप समझ रहे हैं मेरी बात? दो बच्चों की पॉलिटिक्स, वो चीज नहीं बताई ताकि उसका ऑरा ना गिर जाए। क्योंकि आज के दिन क्या है ना, हिंदुस्तान में क्या है, अगर आप जैसे मेरे सफेद बाल हैं, भले मेरी उम्र के नहीं है, ज्ञान के हैं, पर इसकी डिफॉल्ट सेटिंग की मेरे को दबा के इज्जत मिलती है कि पता नहीं क्या उम्र है, बुजुर्ग है, ये है। अगर यही मैं बाल काले कर लूं तो मेरे दस गुना हो जाए ट्रोल। ट्रोल अभी भी है पर कम है, क्योंकि इंडिया में सफेद बालों की इज्जत है। ये बताने के बाद भी मैं इसलिए बता रहा हूं कि सफेद बालों की इज्जत सिर्फ सफेद बालों पे नहीं करनी, सफेद वाले इंसान भी धूर्त हो सकते हैं। मैं ये बोलना चाह रहा हूं, धूर्त आपके यंगस्टर्स भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है। तो जस्ट एक आदमी कहीं भी बूढ़ा लाचार दिखेगा तो शरीफी डिफॉल्ट सेटिंग में चला जाता है। उसका ये नहीं पता कि उसने टोटल गूगल करो जो मैं स्टोरी सुना रहा हूं, ये स्टोरी नहीं आउट होगी। भाई कोई भी आदमी अपना सब कुछ क्यों दे देगा किसी एक को? कुछ सोचो, बोलो मैंने दे दिया गलती होगी, नहीं गलती तो होगी मान ली, ठीक है, सबने एक सा, एक साइड स्टोरी सुन ली, पर भाई क्यों दिया? कोई दूसरा मांग रहा था, कोई कोर्ट का केस चल रहा था, कुछ था। और तुमने अगर किसी को सौ रुपए में सौ रुपए में कुछ दे दिया कुछ चलाकी से, तो उस अगले ने उसको दस गुना कर दिया। अब तुम बोलना चाहते हो कि अगर वो दो हजार रुपए की चीज होगी तो सारी तुम्हारी है, उसकी नहीं है। तो मतलब क्वेश्चन ये कि यहां हम मॉरल साइंस टीचर नहीं बनेंगे, इन रिश्तों के अंदर हमें मॉरल साइंस टीचर नहीं बनना है। मैं एग्जाम्पल के तहत बता रहा हूं, मुझे कोई एम किसी की निंदा करना या किसी का वो डिफेंड करना कि वो बहुत अच्छा कर रहा है। We all can be little bit villains. मैं इतना ज्ञान बांट रहा हूं, मैं भी विलन हो सकता हूं अपनी लाइफ में, अपने ही रिश्तेदारियों में, किसी चीज में। सब हमारे सब में कुछ ना कुछ शैतान है, शैतान भी है, देवता भी है, मिक्स एंड मैच है। कभी शैतान ज्यादा हो जाता है किसी में, किसी में वो वाला एलिमेंट ज्यादा हो जाता है।
एक्सेप्ट कर लेते हैं ना इसको। तो ये एक्सेप्ट करना कि पेरेंट्स तो वाइट हैं, बच्चे ब्लैक हो रखे हैं, तो गलत चीज़ है ना कि ब्लैक एंड वाइट कर देना। बट पेरेंट्स ने कभी ऑडिट नहीं, हमने तो इतना किया। हर जनरेशन पिछले वाली जनरेशन यही फील करती है कि उनने बहुत किया। अरे भैया उससे पिछली वाली तो जैसे वो कहते हैं ना वर्ल्ड वॉर वाली, उनने तुम्हें क्या पता कि लड़ाई क्या होती है, आदमी मरते कैसे होते हैं। उससे पिछले वाली जी पानी लेकर आते थे, शौचालय भी नहीं था कहीं पे, या पढ़ाई नहीं थी, या हम तैर के जाते थे, वो सारी स्टोरियाँ सुनी आपने। आजकल जैसे पॉलिटिशियन भुनाते हैं ना कि मैं तो बहुत गरीब था, अरे सारे 1950 में जो इंडिया में पैदा हुए थे गरीब थे, क्योंकि इंडिया ही गरीब था। कौन अमीर था बताना? गिन के सौ आदमी इंडिया में के अलावा ये टाटा बिरला और इनको सौ जनों को छोड़ दो, ठीक है, बजाज और उस टाइम पे जो थे धनी लोग, सौ लोगों को छोड़ दो 1945-50 में जो पैदा हुए हैं सभी तो गरीब थे। तो ऐसी गरीबी की तुम क्यों ग्रेटनेस कर रहे हो? इवन 25 साल पहले भी सारे गरीबी थे, किनके घरों में एसी था? आजकल ये मिनिस्टर साहिबा बनी हुई है अपना, हमारा ऐसा था ऐसा था, हम स्कूटर पे चलते थे, सारे इंडिया स्कूटर पे चलता था, स्कूटर पे क्या साइकिल पे चलता था, पैदल चलता था। कौन सी स्टोरियां सुना रहे हो? आजकल वालों को कोई इंप्रेस हो जाएगा क्या? उसके उनको नहीं पता, उनके माँ बाप को नहीं पता क्या है? ब्लैक एंड वाइट टीवी देखते थे, कलर टीवी आता था, रामायण देखने किसी पड़ोसी के जाते थे, महाभारत देखने किसी के जाते थे। What is so great? नहीं हम तो ना, हमारे घर तो टीवी भी नहीं था, हम तो ना दूसरे के जाते थे, पूरा इंडिया ही जाता था जी। उस टाइम के लोगों को देखोगे तो सौ में से नाइन्टी लोग किसी के घर में टीवी देखते और लोग बड़े प्यार से दिखा दिखाते भी, उन्हें अच्छा लगता था कि आओ देखो हम लाट साहब हैं, और अच्छे टाइम्स होते थे, लोग जाते थे देखते थे। हमने तो देखे हैं अपने, अब <laughs> फिर उसमें हो जाएगा कि ज़्यादा अपना पर्सनल एग्जाम्पल नहीं बताना चाहिए। मज़ा आता था, हमें लगता था पता नहीं क्या है ये, आज तो बड़ा जमघट होता था, अच्छा लगता था, लोग देखते थे। तो पेरेंट्स पे फिर से आते हैं कि पेरेंट्स को ये जो सेंस है कि उनने फिजिकल काम ज़्यादा करे, तो एक ट्रूथ है कि आजकल वालों को लगता है कि फिजिकल काम नहीं कर रहे, ये एक फैक्ट है। उनको लग रहा है सुबह जल्दी नहीं उठ रहे, उनको ये नहीं पता रात में भी टेंशन में बैठते हैं, रात को नींद नहीं आती। सैटरडे संडे देखते हैं कि अरे ये तो आराम से उठते हैं, या महिला है एक बहू है वो लेट सो के उठ रही है, अब लेट सो के उठ रही है तो भैया वो उसका मंडे टू फ्राइडे सैटरडे देख तो लोग क्या कर रही है बेचारी। लोगों को प्रीवियस जनरेशन को पता ही नहीं कि मेंटल टेंशन से कितना बॉडी चुसती है। हर प्रीवियस जनरेशन ने फिजिकल काम ज़्यादा किया है। अगर आप बैकवर्ड चले जाएं तो फिर पता चलेगा कि एग्रीकल्चर जब इन्वेंट हुआ उससे पहले कैसे लोग खाना खाते थे, व्हील इन्वेंट होने से पहले क्या करते थे, और पीछे चले जाओ तो फायर इन्वेंट होने से पहले क्या थे। तो फायर आई, फिर एग्रीकल्चर, फिर व्हील आया, तो ईजी तो होती ही गई है ना। हर सक्सीडिंग जनरेशन की ह्यूमन बींग्स में फिजिकल आराम तो आए ना। इट्स द लेजी पीपल जो लाइफ में कुछ तरक्की कराते हैं। ये मेहनत करने वाले तो अपनी अभी भी अगर मेहनत पे ही चल रहे होते तो हम व्हील भी नहीं आया होता अभी तक, तो खुद ही सामान उठा रहे होते, हल बारे होते, ठीक है। तो ये सब टेक्नोलॉजी को लेजी आदमी लेकर आता है।
कि यार ये मन नहीं कर रहा यार ये वो चेंज करने का। पहले चैनल ही दो आते थे तो उठ के चेंज करते थे, दूरदर्शन और फिर वो डीडी मेट्रो या कुछ आता था, ठीक है, तो उसमें एफर्ट लगता था, नहीं तू जा तू जा चेंज करने। फिर वो एक रिमोट आ गया, ठीक है, फिर उससे ऐसे ऐसे करने लग गए, वो 200 चैनल आ गया, अब तो अनलिमिटेड हज़ार पता नहीं कितनी, ठीक है। तो what I am trying to say कि अगली जनरेशन पिछली जनरेशन को देखना है कि भैया ये जो नौकरी की स्टेबिलिटी नहीं है, आपने एक नौकरी कर ली, साठ साल तक आपको पीटनी थी, आपको पता था इंक्रीमेंट ऐसे लगेगी और ऐसी नौकरी चलेगी, आपको पता था कि स्कूल में डाल दिए, स्कूल की फीस इतनी नहीं होती थी जितनी खतरनाक आजकल हो गई है। और बच्चे अगर पढ़ लेते थे, बच्चे प्रीवियस जनरेशन के जो आज के दिन जो प्रताड़ित हैं, जो भी आज के दिन पैंतीस साल से ऊपर के हैं, अगर आपने बचपन में पढ़ाई अच्छी कर ली तो आप कहीं ना कहीं लग गए। पर आपके बच्चों के साथ ऐसा नहीं होना। जो आज मुझे फोर्टीज़ में इंसान सुन रहा है अभी, या लेट थर्टीज़ फोर्टीज़ में सुन रहा है, जिसके बच्चे अभी दस से अठारह साल के बीच के हैं, अगर आपके बच्चे बहुत पढ़ लिख भी गए, बहुत अच्छा कर भी गए, तो भी कोई गारंटी नहीं कुछ होने वाला है, क्योंकि बहुतों के बच्चे पढ़ रहे हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी ने लेवल प्लेइंग फील्ड कर दी है। पहले तो क्या था, अगर पिताजी मध्यम वर्गीय परिवार का है, किताबें आई जाती हैं, ब्रिलियंट ट्यूटोरियल लगी जाता है, आकाश वकाश फिटजी वगैरह खुले हुए थे उस टाइम पे कई साल पहले, उसमें आपने एडमिशन करा दिया, तो आपको एक इनहेरेंट एडवांटेज था आपके बच्चे को दूसरे बच्चों पे सक्सीड होने का। आज के दिन वो खान रिसर्च सेंटर कौन है, वो साढ़े सात हज़ार रुपये में आई आई I S का कोचिंग दे रहे हो। अब उनका स्ट्राइक रेट कितना मर्जी कम हो, लेकिन उनका अगर 20 लाख 30 लाख 50 लाख बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो भैया वो वाले भी आ जाएंगे। अब आप ऐसा आज नहीं बोल सकते कि मेरे पास दिव्यकृति जी की फीस देने के पैसे हैं या किसी और के देने के पैसे हैं, डेढ़ दो लाख या ज़्यादा हैं तो ही मैं चांसेस ऑफ सक्सेस नहीं है। Today money can not guarantee you success, earlier relative money could guarantee you success, तो those times are still easy for you. Today times are not easy in any way. अपनी नौकरी टिक नहीं रही है, रिलेशनशिप ही नहीं टिक रही है। ये माता पिता जो नखरे कर रहे हैं, इनको ये नहीं पता कि जिस कपल पे तुम कर रहे हो, जिस रोहित और नेहा पे तुम कर रहे हो, चाहे रोहित तुम्हारा बेटा है या नेहा तुम्हारी बेटी है, what vice versa, वो रोहित नेहा शादीशुदा कपल रहेगा, ये उनको नहीं पता गारंटी, और तुम उन पे नखरे भी करने की वो कर रहे हो कि हमारी इज्जत नहीं करी। वो आपस में एक दूसरे की इज्जत नहीं करते, उन्हीं के रोज जूते बजे रहते हैं, उनकी लाइफ नहीं हो रही, उनका खाना नहीं हो रहा, उनकी सेक्स लाइफ खराब है, उनकी मैरिटल लाइफ खराब है, बच्चे उनसे पल नहीं रहे, उनके पेट में दर्द है, उनके गायनी इश्यूज चल रखे हैं, उनके सेक्सुअल डिसफंक्शन हो रखा है, पर आपको कोई लेना देना नहीं। आपने सारे जलवे अच्छे लूटे प्रीवियस जनरेशन ने। नाइनटीन फिफ्टीज़ और नाइनटीन सिक्सटीज़ वालों ने, मैं खुल के बता रहा हूँ बिना शर्म के, इन लोगों ने जितना सेक्स किया है ना, सेक्स ऑन द रॉक्स ही बोलूंगा, इतने ये जनरेशन नहीं कर रही। या आज की जनरेशन पॉर्न ज़्यादा देख रही है, फिजिकली आपको सेक्स बहुत दिख रहा है, आप मोबाइल फ़ोन खोल लो, आप सब खोल लो, सेक्सी सेक्स दिख रहा है हर जगह, लेकिन हो नहीं रहा है। ये आपको गुरुजी बता रहे हैं फ्रॉम गुरुग्राम, लिख लो कहीं पे यंगस्टर्स, और अपने माँ बाप को बता दो।
कि तुमने ज़्यादा कांचे काटे हैं, बख्श दो हमें, तुम ज़्यादा ठहराव के साथ जीते थे। हाँ तो जीते थे तो तुम भी जी लो। अरे कहाँ से जी लें अब, तुम जीते थे उस टाइम पे और तुम तुम भी नहीं जी रहे, हम भी नहीं जी रहे, क्योंकि ये सब फंसे पड़े हैं। पहले ना पॉलिटिकली इतना ज़्यादा वो टर्मोइल होता था कंट्री में, इमरजेंसी भी आ गई तब भी निकल गई। पूछो उन टाइम इमरजेंसी इमरजेंसी करते रहते जनता, ये हो गया, अरे वह जनता फिर भी निकल गई थी। अंग्रेजों के टाइम पे भी इतना अत्याचार फील नहीं हो रहा था जितना लोगों को आज के दिन फील होता है, because अत्याचार जहाँ भी हो रहा है आपके मोबाइल में आपके सामने। पहले अत्याचार पहले भी बहुत होता था पर दिखता ही नहीं था, पता ही नहीं चलता था कहीं हो रहा है। तो आज के दिन एक एवरेज आदमी के जो इनपुट्स हैं जिनको रोक नहीं पा रहा, एंटरटेनमेंट की दस हज़ार ऑप्शंस, कलेश की बीस हज़ार ऑप्शंस, नौकरी के प्रेशर पच्चीस हज़ार चीज़ें। पहले तो आपको खुद चीज़ बेचनी है, जो आज नौकरी करता है कुछ बेच ही रहे होते हो आप, और आपको दस करोड़ लोग कुछ बेच रहे हैं, तो ये बेचा बेची में सारे इतना फूट जाता है। ये लोग है भाई साहब, लोग आओगे, आओ, कॉल, नमस्कार, कॉल कितने डू नॉट डिस्टर्ब कर लो, इंश्योरेंस लोगे, ये लोगे, वो लोगे, भाई तेरे कॉल का ही वेट कर रहा था मैं कि कब आएगा मैडम का कॉल, तब मैं इंश्योरेंस लूँगा। ठीक है, आप ले लो, ये ले लो, कोल्ड कॉलिंग सबके नंबर यहाँ से वहाँ दे रखे हैं। तो नॉर्मल लाइफ बहुत ही वैसी हो गई है कि ठहराव नहीं है। इसमें पेरेंट्स को क्या करना है, अपने बच्चों को शीतलता देनी है, ऐसा करना है, ऐसे ऐसे वो शीतल पेड़ बनना है। ऐसे पेरेंट्स हैं, मैं जानता भी हूँ, ठीक है, और ऐसे मैं पेरेंट्स को ट्रेनिंग भी देता हूँ जो बनना चाहते हैं। अगर आप बनना चाहते हैं तो बताना, अगर अपने पेरेंट्स को बदलना चाहते हैं आप कंसल्ट वेबिनार वर्कशॉप के माध्यम से कि चलो चलो हमें ज्ञान बोलते हैं, इनका गुरुजी का ज्ञान दो, क्योंकि वो ज्ञान जितना प्रीवियस जनरेशन बांट रही है ना, 1950 और 1960s में पैदा हुई अपने बच्चों को, उसका पाँच परसेंट भी अपनी लाइफ में अप्लाई करते कभी दिख नहीं रहे, ना ही उन्हें उसका पाँच परसेंट सुकून। भैया कुछ तो शीतल, अब देखो मैं क्लेम, मैं टेस्ट कर रहा हूँ, मैं आपको आज मेरा मेरा टेस्ट है, फेल करना है फेल कर देना, पास। मेरी शक्ल देखो, मेरी आंखें देखो, मेरा सब देखो, अगर मैं आके यहाँ ज्ञान बांट रहा हूँ तो क्या कुछ तेज दिख रहा है, कुछ कुछ हंसी आ रही है, चेहरे की ऊपर की हंसी है या पेट की हंसी है या उससे भी गहरी कहीं से हंसी है, कहीं थोड़ा बहुत सुकून दिखता है। मैं नहीं क्लेम करता कि मेरी लाइफ में झींगा लाला ही है और हंड्रेड परसेंट ग्रेटनेस है, बट कुछ सुकून झलकता है। अगर झलकता है तो मेरे पास थोड़ा मॉरल राइट है आपको ज्ञान बांटने का। अगर आपको दिख रहा है थोड़ा कॉन्फिडेंस, थोड़ा ठहराव, थोड़ी प्रैक्टिकलिटी, थोड़ी ठंडक, मेरी बात में ठंडक, अभी गर्मियाँ आ रही हैं देखो इतनी तेज, मेरी बात में ठहराव, सुकून, शीतलता, पीस, मजा, एंजॉयमेंट, रिलैक्सेशन के कुछ एलिमेंट्स आपको दिख रहे हैं तो you should listen to me. And यही टेस्ट होना है, एंड यही ये टेस्ट बुजुर्गों की बातों में डालो, बोलो यार तुम्हें मतलब सब चीज में पैसिव एग्रेसिव, तुमने ऐसे नहीं किया, नमस्ते नहीं करी, तेरी गुड मॉर्निंग नहीं करी, ये ये सुबह नमस्ते नहीं करी, गुड मॉर्निंग नहीं करी, क्यों भाई? नहीं मन था गुड मॉर्निंग करने का, रात को नींद नहीं आई, पेट में दर्द हो रहा है, बहुत कलेश चल रहा है, क्यों ये फी प्रेशर हो सबको गुड मॉर्निंग करने का? ये अंग्रेज बोल करते हैं गुड मॉर्निंग क्योंकि इनकी मॉर्निंग गुड होती नहीं। इंडिया इतना ब्लेस्ड कंट्री है, हमारी हर मॉर्निंग गुड है क्योंकि अच्छा सूरज दिखता है हमें, अच्छा मौसम होता है हमारा, उतना ग्लूमी मौसम होता है, उनको morning good morning good morning करके गुड करनी पड़ती है। हमारा तो सब good morning, good afternoon, good evening सब हो रखा है। हमारा देश बहुत ही अच्छा है, हमें अपना गुड करने के लिए कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं है, हमारा सब कुछ गुड है, हम अपना गुड गोबर कर रहे हैं बस, ठीक है। और वो प्रीवियस जनरेशन उसमें क्योंकि काम है नहीं, क्या काम है? आपके बच्चे पल गए, बढ़ गए, उनके हो गया सब कुछ, अब आपको कुछ करना ही नहीं सिवाय उनको ज्ञान करने के। अरे कोई उनकी मदद क्यों नहीं कर लेते थोड़ी सी, थोड़ा उनसे डिस्कशन क्यों नहीं कर लेते? Why should when a nineteen fifties और nineteen sixties born parent is interacting with late nineteen seventies, nineteen eighties और nineteen nineties born kids, why the conversation should be about the बुजुर्ग, द नाइनटीन फिफ्टी सिक्सटी बॉर्न, कि मम्मी आपकी तबीयत कैसी है, आपका कैसा है? अभी आपका तो स्थिति नीचे से खराब ही होनी है। Why can't you talk about तेरी लाइफ में क्या हो रहा है, नौकरी में क्या चल रहा है, पैसा चाहिए क्या, मोबाइल फ़ोन भेजूं क्या, सिम कार्ड का करूं क्या, मज़ा आ रहा है, अच्छा अचार डाला था तेरे लिए, अच्छा अ, अभी गर्मियाँ आ रही हैं तेरे लिए वो बना के भेज रही हूँ, वो आम पन्ना बना के भेज रही हूँ। सारी स्किल सेट लेके बैठी है महिला, नहीं हम नहीं करेंगी, ये बहुएं तो कुछ करती नहीं, अब हम भी हम भी कुछ नहीं करेंगी। अरे बहुओं के पास कोई टैलेंट ही नहीं है, तो अपना टैलेंट दिखा दो आप, क्या दिक्कत है? बहुएं अपना कर रही हैं किसी तरह गुजारा जो कर रही हैं, वो जो, वो किसी तरह अपना ही खा पी रही हैं, जिंदा हैं, वही एहसान है आपके बेटे पे। तो आप अपना दिखाओ ना जलवा फिर, ऐसे ताता तीना कि सी मेरे को कितना आता है, उनसे अपेक्षित कर रहे हैं। मतलब वो इट इज़ लाइक कि आप अगर मान लो टॉपर स्टूडेंट हैं गृहस्थी के, जो मैं मानता हूँ महिलाएं हैं, बड़े आदर के साथ भी बोल रहा हूँ और नुक्ताचीनी भी निकाल रहा हूँ, दोनों चीज़ कर रहा हूँ। आप एक टॉपर स्टूडेंट हैं नाइनटीन फिफ्टीज़ नाइनटीन सिक्सटीज़ की बॉर्न महिलाएं, सब पता है आपको क्या घोल के क्या बन जाता है, कहाँ से क्या हो जाता है, कैसे तड़का लगाना है क्या, तो बताओ ना यार, करके दिखाओ, बताओ अगली जनरेशन को, पूरा सुख दो उन्हें। आप सास हैं किसी की तो भेजो अपने दामाद के लिए कुछ, दामाद जी कुछ लोगे, बहुरानी कुछ लोगी। ये बहुरानी दामाद जी और ये इज्जत देना तो अगली जनरेशन को बंद ही कर दिया प्रीवियस वाले ने। ऐसे सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट में बैठे हैं, क्योंकि ये जो नाइनटीन फिफ्टीज़ नाइनटीन सिक्सटीज़ बॉर्न है ना, इनके जो पेरेंट्स थे ना वो आज़ाद इंडिया में पैदा नहीं हुए थे, गुलाम इंडिया में पैदा हुए थे। ऑफकोर्स नाइनटीन फिफ्टी का कोई भी बच्चा होगा या सिक्सटीज़ का होगा, उसका पिताजी बारह साल का तो नहीं होगा, ठीक है? तो फोर्टी सेवन से पहले का ही पैदा हुआ है। उस टाइम पे वो लोग डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे ज़्यादा गरीब थे, डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे ज़्यादा कम पढ़े लिखे थे। तो ये जनरेशन ने अपने पेरेंट्स को भी डोमिनेट किया है। ये ये अपनी दबंगई पिछले पचास साल से चला रहे हैं, पचास पचपन साल से। पेरेंट्स पे भी ये थे और पेरेंट्स ने इनके सामने हाथ जोड़े क्योंकि भाई आपका प्रोडक्ट ही इतना आगे है, आप अनपढ़ थे, आपका बच्चा अफसर बन गया, आपकी बेटी पता नहीं कहाँ शादी होगी, पढ़ लिख गई लिख गई, तो you were like कि यार distinctly these this generation 1950s 1960s वाली वॉज मच बेटर देन जो आज़ाद भारत से पहले पैदा हुए थे, जब आज़ाद ही नहीं हुआ था। एंड वो कंट्रोल था इनको, वो ज़्यादा ज्ञान नहीं बांट पाते थे इनको। दे वर लाइक कि I will decide. And इनने काफ़ी कुछ किया भी, उसको कोई डिनाई नहीं कर रहा कि उस भी देश तभी तो आगे जाता है, तभी तो आज हम पहुंचे। ऑफकोर्स इन लोगों ने किया है, कौन इनको डिनाई कर रहा है, पर चौधराहट तो आ गई ना, मेहनत काम करी। एक परिवार में एक आदमी निकल जाता था जो मुझे सुन रहे हैं, देख लो वो आपका पिताजी हो सकता है, हो सकता है उसने, वो ताऊजी होते थे, किसी के चाचा जी होते थे, वो सबकी शादियां कर रहे हैं, सारे परिवार को ले जा रहे हैं, अपने परिवार को उतना नहीं ले जा पा रहे किसी भी कारण, क्योंकि बाकी वो सोशलिज्म टाइप है ना, वो वाला कि सब एक बन गया तो सबको, तो वो सब स्ट्रगल्स थे, मान रहा हूं मैं, वो स्ट्रगल्स थे, पर चौधराहट भी पूरी मिली हुई है आपको। जब आप घर आते थे तो आपको फीलिंग कमाऊ पूत वाली मिलती थी। अब आपका वही बच्चा आपसे पांच गुना दस गुना ज्यादा कमा रहा है, उसको कोई फीलिंग ही नहीं है। आप आते थे तो बाबूजी आगे खाना लगेगा, गरम रोटी, चप्पल, पानी लगाओ, ये लगाओ, ऐसे कर दो, ऐसे सेवा। और आपको सब जो अभी मेरे को यंगस्टर सुन रहे हैं उनको याद होगा वो कि यार पिताजी आगे, मतलब पिताजी क्या कर रहे हैं भी, हाँ बैंक में क्लर्क हैं, कोई बात नहीं, पर इज्जत पूरी। आज के दिन इज्जत ही नहीं है। आप घर में आते हो, मतलब ऐसे फील ही नहीं है कि कोई राजा पांच लाख कमा रहा हो, चार कमा रहा हो, तीन। मैं ज्यादा कमाने वालों को भी एड्रेस कर रहा हूँ, कम वालों को तो वैसे ही बेचारों को कुछ नहीं है, ठीक है। कोई वो वो बीवी भी आके बैठती, मैं भी कमा के आई हूँ, अब फिर स्विगी जोमेटो कर लो या लड़ लो, ठीक है। एंड वो बच्चा है वो ऐ कर रहा है, उसके हाथ में एक वो खड़ा, तो वो थोड़ा बड़ा भी हो गया, उसको कुछ नहीं आता, वो मोबाइल फ़ोन में घुसा पड़ा है, वो भी कुछ नहीं करके दे रहा। आप फिर भी अपने पंद्रह सोलह साल के थे, आप अगर जो मुझे सुन रहे हैं अभी जो तीस पैंतीस चालीस के हैं, आप फिर भी शायद कुछ सब्जी वब्जी घर में कुछ कंट्रीब्यूट कर लेते थे, और कुछ नहीं तो आ, पानी की बॉटल भर के फ्रिज में रख लेते थे। आज के बच्चे तो ये भी नहीं करते, <laughs> ठीक है, तो ना बच्चे सुनते और पेरेंटों के फरमाइशी प्रोग्राम। तो जो आज की पिसी हुई जनरेशन है वो ये देखती है कि ये बच्चों ने तो चांस चांस ही नहीं है कि कुछ करना है, करना तो छोड़ो, हमारा आगे ये हमसे ना करवाएं, यही बहुत ग्रेटनेस है। और हमारे पेरेंट्स के फरमाइशी प्रोग्राम ही नहीं खत्म होते।
तो ये जो बची खुची बीच की ये जो जनरेशन है जिनकी ऐसी तैसी हो रखी है, यहाँ मैं आप लोगों को भाइयों बहनों बचाने के लिए मैं हूँ, आप लोगों को राइट पर्सपेक्टिव देने के लिए। देखिए, आप ना अपने माँ बाप को चेंज कर पाएंगे, ना उनके अरमानों को चेंज कर पाएंगे। वीडियो दिखा के उन्हें थोड़ा सा वो कर सकते हैं एंड वो लड़ाई हो जाएगी, मैं तेरे को ब्लॉक कर दूंगी। मेरे कई बार मुझे सब्सक्राइबर्स व्हाट्सएप करते हैं, अरे गुरुजी आप ना आपका वीडियो दिया था अपनी मम्मी को, कहते हैं दोबारा भेज दिया तो ब्लॉक कर दूंगी। इतना इतना पीड़ा पहुंचा देता हूँ मैं बुजुर्गों को। क्या मैं पूछना चाहता हूँ, क्या मैं गलत बातें कर रहा हूँ? अगली जनरेशन कुछ करती दिख नहीं रही, जो ये जेन जी है, ठीक है, 2000 बाद की, 96 के बाद के पैदा हुए, और बीच में सबसे पिसी हुई जनरेशन है जो 15 साल वाली, जो लगा लो उससे उनका, उनका thank you रखा है। तो मैं पर्सपेक्टिव नहीं देने के लिए वर्कशॉप ऑर्गेनाइज कराऊंगा। रिलेशनशिप की मेरी एक वर्कशॉप बहुत हिट हुई है, उसमें खैर ज़्यादातर मियाँ बीवी वाली बात थी और पुरुष महिला वाली बात थी, ये वाली रिलेशनशिप नहीं थी, पर ये वाली भी मुझे कवर करनी है क्योंकि पीड़ा तो ये भी देती हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पुरुष और महिला एक दूसरे को पीड़ा दे रहे हैं और पति पत्नी पीड़ा दे रहे हैं, वो पैकेजेस पीछे से भी आ रहे हैं, ठीक है। ऐसे वो ओरिजिनली कोई शादी नहीं करता कि हाँ पीड़ा पीड़ा खेलेंगे, वो पीड़ा पीछे से ही आती है, ठीक है। तो वो भी मुझे आगे कवर करना है। लेकिन अगर आपने वो वाली वर्कशॉप की रिकॉर्डिंग देखनी है, खरीदनी है, तो कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, प्लीज़ उसको ज़रूर खरीदिएगा, पर्सपेक्टिव अच्छा मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बहुत बढ़िया कंटेंट है एंड मेंबरशिप काफ़ी कुछ सीखने को आप लोगों को मिलेगा। एंड इस वीडियो को शेयर करें। Thank you very much.